नमस्कार विद्यार्थियों एवं साथियों, आपका आज की क्लास में स्वागत है। पिछली क्लासेस में हमने भैंसों की नस्लों के बारे में बात की थी। हमने भैंसों की छह नस्लें पढ़ ली थी। आज हम शुरू कर रहे हैं गाय की नस्लें, जिसमें हम देशी और विदेशी दोनों की बात करेंगे। तो आज हम सबसे पहले गाय का बेसिक देखेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे नस्ल की ओर। काफ़ी सारे विद्यार्थियों ने अच्छा रिस्पांस भी दिया है, तो ऐसे ही बने रहें और जैसे ही वीडियो देखते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हैं, ताकि ऐसे रोज़ाना क्लासेस आपको मिलती रहें। अब हम बात करते हैं गाय की नस्लों के बारे में। देखिए, गाय की नस्लों में सबसे पहले हमें बात करनी होती है जूलॉजिकल नेम, जिसे हम वैज्ञानिक नाम कहते हैं। तो देसी गाय जो होती है उसका नाम है बॉस इंडिकस और विदेशी गायों का नाम है बॉस टार्टस। क्या नाम है? बॉस टार्टस। जो भारत में पाई जाती है उन गायों का जूलॉजिकल नेम है बॉस इंडिकस और जो विदेशों में पाई जाती है उसे बॉस टार्टस कहते हैं। अब बात आती है इनके फैमिली के बारे में। तो इनकी फैमिली है बोविडी। क्या है? बोविडी। और गुणसूत्र संख्या chromosome number two N is equal to देसी गायों में होते हैं अट्ठावन और विदेशी में होते हैं साठ। देसी गायों में होते हैं अट्ठावन और विदेशी गायों में साठ होते हैं। गाय की मान्यता प्राप्त नस्लें हैं पचास। कितनी हैं? पचास, फिफ्टी। गाय की मान्यता प्राप्त नस्लें हैं पचास। अगला पॉइंट लिखिए, मांस को क्या कहते हैं? गाय के मांस को, गाय के मांस को बीफ कहा जाता है। गाय के मांस को बीफ कहा जाता है। ऐसी मज़ेदार क्लास आपको मिल रही है तो इसका पूरी तरह उपयोग करें। अगला पॉइंट लिखिए, गाय के बछड़े को क्या कहते हैं?
गाय को गाय के बछड़े को कहा जाता है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बच्चे को या बछड़े को कोक। क्या कहते हैं? कोक। ये सभी छोटी छोटी चीज़ें याद रखना आपके काम आएगी और इनसे ही क्वेश्चन बनते हैं। मांस को क्या कहते हैं, मान्यता प्राप्त नस्लें कितनी है, देसी गायों में क्रोमोसोम संख्या कितनी होती है, विदेशी में कितनी होती है, फैमिली क्या है, देसी गायों का वैज्ञानिक नाम क्या है, विदेशी गायों का वैज्ञानिक नाम क्या है, ये सभी क्वेश्चन बनते हैं। अब देखिए अगला है गाय के आवास को क्या कहा जाता है। रहने का जो स्थान होता है जो बनाया जाता है उसे आवास को शेड कहा जाता है। क्या? शेड। शेड किस प्रकार से होता है? एक टीन शेड जो होता है ना, अपने जैसे कहते हैं कि पतड़े डालकर जो एक तैयार किया जाता है घर, वैसे उसी प्रकार से शेड तैयार किया जाता है। वही प्रोसेस रहता है, लेकिन इसको बनाने के लिए एक वैज्ञानिक तरीका होता है। अब देखिए इसके ब्याने और प्रसव क्रिया को क्या कहते हैं, तो इसके ब्याने या प्रसव क्रिया को काविंग कहते हैं। क्या कहते हैं? काविंग। इसके ब्याने और प्रसव क्रिया को काविंग कहा जाता है। अगला पॉइंट बनता है, देखिए यहाँ पर गर्भकाल, सबसे महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट पॉइंट गर्भकाल। तो गर्भकाल जो होता है इसका वो होता है दो सौ इक्यासी दिन, दो सौ इक्यासी दिन। फिर देखिए देखिए अब आता है पॉइंट, अब पॉइंट आता है कि विश्व में सर्वाधिक गाय कहाँ पर पाई जाती हैं। विश्व में सर्वाधिक गाय सर्वाधिक गाय फर्स्ट है ब्राजील। क्या है? ब्राजील। फर्स्ट है ब्राजील, सेकंड भारत जिसमें सोलह प्रतिशत पाई जाती है। साथ साथ में इसको भी इम्पोर्टेंट पॉइंट लगाकर लिख दीजिएगा। फिर अगला पॉइंट आता है, देखिए विश्व में सर्वाधिक गाय फर्स्ट नंबर पर है ब्राजील, सेकंड नंबर पर है भारत जिसमें सोलह प्रतिशत पाई जाती हैं।
अब देखिए बीसवीं पशु गणना जो दो हज़ार उन्नीस में हुई थी उसके अनुसार बीसवीं पशु गणना के अनुसार के अनुसार जो कि दो हज़ार उन्नीस में हुई थी, मैं यहाँ पर ऊपर लिख रहा हूँ दो हज़ार उन्नीस, तो दो हज़ार उन्नीस के अनुसार भारत में कुल गाय भारत में कुल गाय संख्या है उन्नीस पॉइंट तीन चार करोड़, उन्नीस पॉइंट तीन चार करोड़। फिर देखिए अगला पॉइंट आता है विश्व में सर्वाधिक गाय, भारत में सर्वाधिक गाय कहाँ पर पाई जाती हैं। अगला पॉइंट है भारत में सर्वाधिक गाय, भारत में सर्वाधिक गाय पाई जाती हैं पश्चिम बंगाल में। आपको यदि मैं जो अभी पढ़ा रहा हूँ इसमें कुछ किसी प्रकार का डाउट रहता है तो आप INSTAGRAM पेज या WhatsApp group या TELEGRAM पर पूछ सकते हो या कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो। तो पश्चिम बंगाल में जो गाय पाई जाती हैं उनकी संख्या है एक पॉइंट इक्यानवे नाइन वन करोड़। पश्चिम बंगाल में जो गाय जब पाई जाती हैं उसकी संख्या है एक पॉइंट इक्यानवे करोड़। यहाँ देखना मेरी उंगली आपको दिख रही होगी यहाँ पर। फिर एक पॉइंट और है, राजस्थान में सर्वाधिक गाय कहाँ पाई जाती है? तो राजस्थान में सर्वाधिक गाय मेरे साथियों पाई जाती हैं, आप सभी स्टूडेंट जानते हो, आप सभी ने पढ़ भी रखा होगा, बीकानेर में। कहाँ पर? बीकानेर में। राजस्थान में कुल गायों की यदि बात करें तो राजस्थान में कुल गाय यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं, राजस्थान में कुल गाय संख्या है एक पॉइंट थ्री नाइन करोड़।
और इसका जो स्थान है वो है सातवां स्थान, सातवां स्थान। भारत में राजस्थान में कुल गायों की संख्या में भारत का स्थान है सातवां और एक पॉइंट उनचालीस करोड़ थ्री नाइन करोड़ पाई जाती हैं। यहाँ तक अगर समझ में आ गया होगा तो I hope आपको बात समझ में आ जाएगी। फिर हम कल बात करेंगे भारतीय गाय वर्गीकरण, फिर क्लासिफिकेशन के साथ में हम आगे बढ़ेंगे वन बाय वन। नस्ल के ब्रीड जो हम बात करेंगे पूरा डिटेल से बात करेंगे। आप सभी जल्दी से जुड़ जाइए, जो नहीं जुड़ेगा वो गलती करेगा। तो इसी प्रकार की क्लासेस के माध्यम से मैं आपको ये सभी जो नोट्स हैं वो अवेलेबल करवा दूंगा। और भैंसों के नोट्स की जो पीडीएफ है, भैंसों की नस्लों के नोट्स की, वो मैं अभी TELEGRAM चैनल पर अपलोड कर दूंगा। आप वहां से इन नोट्स को प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।